गाइस आज के इस वीडियो में अब हम लोग देखने वाले हैं वर्चुअल फंक्शंस। मुझे पता है कि आप लोगों को काफ़ी इंतज़ार था इस टॉपिक का और हमने काफ़ी जो बैकग्राउंड है इस टॉपिक को समझने के लिए उसको पूरा कर लिया, पॉइंटर टू डेराइव्ड क्लास और पॉलीमॉर्फिज्म, हमने दिस पॉइंटर भी देखा। अब वर्चुअल फंक्शंस देखेंगे और वर्चुअल फंक्शंस अब आपको बहुत आसान लगने वाला है, ये मैं आपको बता देता हूँ पहले ही, क्योंकि वर्चुअल फंक्शंस का जो कॉन्सेप्ट है वो बहुत ज़्यादा डिपेंड करता है पॉइंटर टू डिराइव्ड क्लास को समझने में और पॉलीमॉर्फिज्म को समझने में। तो अभी यहाँ पर मैं करने क्या वाला हूँ कि आऊँगा यहाँ पर और एक fifty six tut fifty six dot C P P के नाम से एक फ़ाइल बना लूँगा। पचपन वाली फ़ाइल में हमने क्या किया था, हमने देखा था कि हमने बनाया था एक पॉइंटर जो कि पॉइंट कर रहा था डिराइव क्लास को। सबसे पहले हमने पॉइंटर बनाया था जो कि बेस क्लास का है, फिर हमने क्या किया था उसको पॉइंट करा दिया था डिराइव क्लास के ऑब्जेक्ट से। फिर जब हमने ये देखा कि हम उसका कोई भी फंक्शन रन कर रहे हैं उस पॉइंटर की मदद से, तो बेस क्लास वाला ही रन हो रहा है, डिराइव क्लास वाला रन ही नहीं हो रहा है। अब आप लोग सोच रहे होंगे ऐसा क्यों हो रहा है, लेकिन यहाँ पर अब हम क्या करेंगे, देखेंगे कि अगर हम चाहते हैं, ध्यान से सुनना बात को, अगर हम चाहते हैं कि जो हमारा फंक्शन है वो डिराइव्ड क्लास का ही रन हो, बेस क्लास का रन ना हो, इवन अगर हमारा जो पॉइंटर है वो बेस क्लास का है और डिराइव्ड को पॉइंट कर रहा है, तब हम चाहें कि हमारा जो फंक्शन है वो डिराइव्ड क्लास का रन हो। अब आप ध्यान से इस बात को सुनो, अगर पॉइंटर जो है वो इसको पॉइंट कर रहा है, ठीक है, और मैं फंक्शन रन करता हूँ तो ये रन होगा, लेकिन पॉइंटर जो है वो अगर बेस क्लास टाइप का है लेकिन वो पॉइंट कर रहा है डिराइव क्लास के ऑब्जेक्ट को, तो भी वही डिस्प्ले रन होगा जो कि बेस क्लास में मौजूद है, और आप उस पॉइंटर से यही एक्सेस कर सकते हो जो कि आपने बेस क्लास से डिराइव किया है। वर्चुअल फंक्शन में क्या होता है कि चीज़ें चेंज हो जाती हैं। अगर आपने इस फंक्शन को वर्चुअल बना दिया तब क्या होगा कि ये वाला डिस्प्ले रन होगा। तो वर्चुअल अगर आपने कर दिया इस फंक्शन को तो उसका मतलब ये हो जाता है कि भाई मैं रन टाइम पॉलीमॉर्फिज्म करना चाहता हूँ, यानी कि मैं चाहता हूँ कि जो फंक्शन है मेरा, अगर मैं इसको भी पॉइंट कर रहा हूँ तो इसका ही फंक्शन एग्जीक्यूट होना चाहिए, ये एग्जीक्यूट नहीं होना चाहिए। पहले क्या हो रहा था, बेस क्लास का ही एग्जीक्यूट हो रहा था। तो यार जल्दी से चलते हैं और यहाँ पर ये दोनों क्लासेस तो मैं ऐसे ही कॉपी करने वाला हूँ। सबसे पहले मैं बॉयलर प्लेट कोड डाल दूंगा यहाँ पर, और फिर इसके बाद ये दोनों क्लासेस तो मैं जो है यहाँ पर ऐसे के ऐसे ही कॉपी पेस्ट कर देता हूँ। तो मैं कॉपी करूँगा इस क्लास को और मैं यहाँ पर जो है इसको पेस्ट कर दूँगा, और इसको कॉपी पेस्ट करने के बाद मैं यहाँ पर क्या करूँगा, सबसे पहले एक बेस क्लास का जो है पॉइंटर बनाऊंगा। तो मैं यहाँ पर लिखूँगा base class star B P T R, ठीक है। मैंने यहाँ पर बेस क्लास का पॉइंटर बनाया और वो मैंने पहले भी बनाया था, मैंने बेस क्लास पॉइंटर के नाम से बनाया था। चलो यहाँ भी बेस क्लास पॉइंटर के नाम से बना देता हूँ। अगर आप लोगों को जो है यहाँ पर इससे ज़्यादा सुविधा हो रही है तो मैं इसको ऐसे बना देता हूँ ताकि ट्यूटोरियल 55 और 56 के जो वेरिएबल नेम्स हम लोग यूज़ कर रहे हैं तो यहाँ पर हम पेस्ट कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर base class star base class pointer, यानी कि बेस क्लास का पॉइंटर बना लिया। अब मैं क्या करूँगा, अब मैं कहूँगा कि जो बेस क्लास का पॉइंटर है वो एक डिराइव क्लास के ऑब्जेक्ट से पॉइंट हो जाए, तो उसके लिए मुझे डिराइव क्लास का ऑब्जेक्ट बनाना पड़ेगा। तो मैं वही करता हूँ, ठीक है, जो मैंने पहले किया था। बेस क्लास का ऑब्जेक्ट बनाऊँगा, डिराइव क्लास का ऑब्जेक्ट बनाऊंगा। और ध्यान से आप लोग सुनना, क्योंकि थोड़ा ध्यान भटका तो मैं आपको इस बात की गारंटी दे सकता हूँ कि आपको समझ में नहीं आएगा। ये एक ऐसी चीज़ है जो थोड़ा ध्यान भटका आपका, आपको गारंटीड समझ में नहीं आएगा। इसमें हंड्रेड से भी ज़्यादा परसेंट आपका चाहिए कंसंट्रेशन, ठीक है, सौ परसेंट अपना देना है कंसंट्रेशन इसमें, और हो सके तो जितना आप सौ देते हैं उसका थोड़ा ज़्यादा ही दे दो, ठीक है। तो यहाँ पर base class O B J base बनाया, एक डिराइव क्लास का ऑब्जेक्ट बनाया। अब मैं क्या करूँगा कि जो बेस क्लास पॉइंटर है, मैं कहूँगा कि भाई आप पॉइंट हो जाओ मेरे ओ बी जे डिराइव्ड से, यानी कि आप डिराइव क्लास के ऑब्जेक्ट से पॉइंट हो जाओ, जो कि मैंने पहले भी किया था यहाँ पर, ठीक है। अब इसके बाद मैं क्या करूँगा, मेरे यहाँ पर वार बेस था, यहाँ पर वार डिराइव्ड था। अब अगर मैं बेस क्लास के पॉइंटर से, तो मैं बी पॉइंटर पॉइंटर करूँगा यहाँ पर, और मैं इसका अगर रन करता हूँ डिस्प्ले, और इसका डिस्प्ले फंक्शन में रन करूँगा तो ये डिस्प्लेइंग बेस का ये फंक्शन रन करेगा, base class variable var base, ये वाला डिस्प्ले रन होगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैं वन लिख देता हूँ, यहाँ पर टू लिख देता हूँ जस्ट फॉर अंडरस्टैंडिंग सेक, और एक स्पेस भी दे देता हूँ। सेव करता हूँ इसको और रन करूँगा इस प्रोग्राम को। और आप लोग यहाँ पर देखना, जैसे इस प्रोग्राम को रन करूँगा तो ये बेस क्लास के ही फंक्शन को रन कर रहा है। मैंने तो पॉइंटर को डिराइव क्लास से रन कर दिया था, पॉइंट कर दिया था, तो ये बेस क्लास को क्यों रन कर रहा है भाई? हमने देखा था पिछले वीडियो में कि यही डिफ़ॉल्ट बिहेवियर होता है। अब इसी डिफ़ॉल्ट बिहेवियर को बदलने के लिए हमारे पास होता है वर्चुअल फंक्शन। अब मुझे एक छोटा सा काम करना है टू वाले को एग्जीक्यूट कराने के लिए कि मुझे यहाँ पर कर क्या देना है, मुझे यहाँ पर कर देना है इसको कुछ इस तरह से। बाय the way यहाँ पर ये जो four two triple zero six four है ये गार्बेज वैल्यू है। मैं यहाँ पर एक काम करता हूँ, इसको वन कर देता हूँ, इसको टू कर देता हूँ, और अभी मैं रन करूँगा प्रोग्राम तो यहाँ पर वन आएगा, ठीक है, क्योंकि इसकी वैल्यू वन है, तो यहाँ पर वार बेस वन आ गया, ठीक है। अब मैं अगर इसको वर्चुअल कर देता हूँ, यानी कि मैं अब ये कह रहा हूँ कि अगर मेरा पॉइंटर, बेस क्लास कह रहा है कि अगर मेरे टाइप का पॉइंटर डिराइव्ड क्लास के ऑब्जेक्ट को पॉइंट करे तो उसका ही डिस्प्ले रन करना, ओके, मेरा डिस्प्ले मत करना रन, जैसे कि तुम पहले करते थे, उसका ही डिस्प्ले रन करना। तो यहाँ पर वही होगा, देखो इसका ही डिस्प्ले रन होगा, दिखाता हूँ आपको, ये देखो displaying base class variable var base one और displaying derive class variable var derive two। बस इतना ही है वर्चुअल फंक्शन। बहुत लोग वर्चुअल फंक्शन के नाम पे पता नहीं क्या क्या बोलते हैं और ऐसे दिखाया जाता है जैसे पता नहीं कौन सा कॉन्सेप्ट है, बस इतना ही है एक डिफ़ॉल्ट बिहेवियर को ओवरराइड करने के लिए। लेकिन थोड़ी सी अगर बात करें इसकी कि ये क्यों यूज़ होता है, इसका यूज़ क्या है, तो वहाँ थोड़ा आप लोग जो है थोड़ा गहराई में जाओगे और उसको आप समझ सकते हो। बट अगेन ये कॉन्सेप्ट को समझना जो है पहले वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो पॉलीमॉर्फिज्म का मतलब क्या होता है? पॉलीमॉर्फिज्म होती है एक प्रॉपर्टी जिससे ऑब्जेक्ट जो कि अलग अलग क्लासेस को बिलोंग कर रहे हैं वो एक तरह के मैसेज को रिस्पॉन्ड करते हैं। फिर से सुनो, ऑब्जेक्ट्स जो अलग अलग क्लासेस को बिलोंग कर रहे हैं वो एक तरह के मैसेज को रिस्पॉन्ड करते हैं। यहाँ पर डिस्प्ले फंक्शन को रन कर दो, एक तरह से एक तरह का ही मैसेज है, ये भी डिस्प्ले कर रहा है कुछ, ये भी डिस्प्ले कर रहा है कुछ। अब यहाँ पर क्या होता है C प्लस प्लस में, अगर पॉइंटर आपने बेस क्लास का बनाया उससे आपने डिराइव क्लास को पॉइंट करा दिया तो आप कर सकते हो, लेकिन फिर आप यूज़ सिर्फ बेस क्लास के ही कर सकते हो, आपकी जो प्रॉपर्टीज़ हैं वो। लेकिन अगर आपने यहाँ पर वर्चुअल बना दिया इनको तो आप इनहेरिटेड मेथड को रन कर सकते हो। तो इससे रन टाइम पॉलीमॉर्फिज्म जो है अचीव होता है। कैसे कि जो बाइंडिंग होती है ना यहाँ पर फंक्शन की, वो होती है रन टाइम पर। अब बाइंडिंग रन टाइम पर होती है का मतलब ये नहीं कि रन टाइम पर डिसीजन लिया जाता है कि कौन सा वाला चलेगा। डिसीजन तो आप इस प्रोग्राम को पहले से ही देख के लगा सकते हो कि कौन सा चलेगा। हर प्रोग्राम का आउटपुट प्रोग्राम को देखकर पता लगाया जा सकता है। लेकिन पॉइंट यहाँ पर यह है कि एक्चुअल जो कंपाइलर बाइंड करता है, यानी कि फंक्शन के एड्रेस से ऑब्जेक्ट को एसोसिएट करता है, वो करता है रन टाइम पर। और हमने काफ़ी डिटेल में देखा था यार यहाँ पर कंपाइल टाइम पॉलीमॉर्फिज्म को, फंक्शन ओवरलोडिंग और ऑपरेटर ओवरलोडिंग। हमने जब किया था ओवरलोड फंक्शन को, यानी कि एक तरह के दो अलग-अलग फंक्शन बनाए थे, तो हमने यहाँ पर देखा था कि आप ऑपरेटर को ओवरलोड कर सकते हो और आप फंक्शन को ओवरलोड कर सकते हो, ठीक है। एक ही नाम के अलग-अलग फंक्शन बना सकते हो विद डिफरेंट आर्ग्यूमेंट्स, और वो अलग-अलग तरह से बिहेव करेंगे, और वही पॉलीमॉर्फिज्म यहाँ पर कंपाइल टाइम होता है। यहाँ पर क्या होता है कि आपने यहाँ पर वर्चुअल लगा दिया और कभी आपका ये रन होगा, कभी आपका ये रन होगा, ठीक है। आपने इस फंक्शन को वर्चुअल किया है कि नहीं बेस क्लास में, ये बात डिसाइड करेगी कि आपका एक्चुअल में कौन सा फंक्शन है जिससे आपका ऑब्जेक्ट बाइंड होगा। यानी कि ऑब्जेक्ट जो है वो या तो इसके डिस्प्ले से बाइंड हो सकता है या इसके डिस्प्ले से बाइंड हो सकता है। तो यही वर्चुअल फंक्शन होता है, ठीक है। I hope कि आप लोग समझ गए होंगे यहाँ पर, और मैं चाहता हूँ कि आप लोग जो है इसको थोड़ा सा और एग्जीक्यूट करके देखो, एग्जाम्पल इसका एक और बनाओ, जैसे कि मैंने एक बहुत ही सिंपल सा बनाया है, आप एक बहुत ही टिपिकल सा एग्जाम्पल बना सकते हो A B C D use करके, और डेफिनेटली इसको करके ज़रूर देखें एक बार, और मैं आपको हाईली रिकमेंड करता हूँ कि एक बार इसको करके ज़रूर देखें आप लोग, ठीक है। तो ये था वर्चुअल फंक्शन। अब इसके बाद जो है हम अगले वीडियो में चलेंगे और एग्जाम्पल्स देखेंगे और उसी के साथ साथ रूल्स देखेंगे वर्चुअल फंक्शंस को। आ, हमें अगर बनाना है तो वो कौन से नियम हैं जो कि लेट बाइंडिंग इम्प्लीमेंटेशन जब आप करें वर्चुअल फंक्शन की मदद से तो आप लोग क्या कर सकते हैं, क्या नहीं कर सकते हैं, कुछ नियमों की बात करेंगे अगले वीडियो में और एक एग्जाम्पल भी देखेंगे बहुत ही बढ़िया सा Virtual Functions का। लेकिन आई होप कि ये जो वर्चुअल कीवर्ड है और Virtual Functions है ये आपको समझ में यहाँ पर आ गए होंगे। गाइस अगर आप लोगों ने अभी तक ये प्लेलिस्ट एक्सेस नहीं करी है बाय एनी चांस, तो आप इसको एक्सेस कर लें या क्लिक करके बुकमार्क करें या क्लिक करके इसको सेव भी कर लेना। और उसी के साथ साथ मैं चाहूँगा कि कोई भी कॉन्सेप्ट में अगर आपको अचानक से ऐसा लगता है कि यार अब ये मुझे नहीं आ पा रहा है, मैं भूल चुका हूँ, मैंने पहले पढ़ा था, तो ऐसा होता है, इट इज़ नॉर्मल। या तो आप क्या कर सकते हो, या तो आप वेबसाइट में से जा सकते हो और नोट्स रीड कर सकते हो। खैर मैं नोट्स अभी भी बना रहा हूँ, बट हो सकता है कि आपको मिल जाए नोट्स जब तक आप देख रहे हो इस वीडियो को। और काफ़ी मैं रोज़ ऐड कर रहा हूँ नोट्स, तो डेफिनेटली आप लोग को जो है यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। लेकिन मैं बस ये बोलना चाहता हूँ आप लोगों से कि अगर आप लोगों ने एक्सेस नहीं की है सारी रिसोर्सेज तो ज़रूर करो यार एक्सेस, क्योंकि काफ़ी चीज़ें ऐसी होती हैं ना छोटी मोटी कि जस्ट आपको अगर उनके बारे में पता चल जाए ना एक बार तो आपको काफ़ी फ़ायदा हो जाता है। तो यहाँ पर मैं बस यही बोलना चाहूँगा आपको कि अगर आपने शेयर नहीं करी है प्लेलिस्ट तो शेयर कर देना, क्योंकि काफ़ी ऐसे लोग होंगे जिनको ये प्लेलिस्ट नहीं पता होगा कि C प्लस प्लस यहाँ पे हिंदी में इतनी आसानी से भी सीखा जा सकता है, और हो सकता है वो लोग स्ट्रगल कर रहे हो अपनी C प्लस प्लस जर्नी को लेकर। मैं चाहता हूँ कि आप लोग इसको कम से कम एक ग्रुप में व्हाट्सएप के या फिर आ, कहीं ना कहीं इसको शेयर ज़रूर कर दें प्लीज़। तो अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही गाइस, वीडियो को लाइक करना मत भूलना। Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.